नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो चलिए दोस्तों, आज बात कर लेते हैं कि फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन के अंदर अगर हम software की मदद से काम करते तो कितना क्या मुनाफा रहता है, उसके रिगार्डिंग हम लोग बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, जैसे कि आपके सामने मैंने चार्ट ओपन कर रखा है जो कि Banknifty फ्यूचर का चार्ट है। अब आपने देखा होगा जब भी हम ऑप्शंस में काम करते हैं तो ऑप्शंस में पर्टिकुलर एक स्ट्राइक प्राइस लगता है और उस स्ट्राइक प्राइस को हम कैसे सर्च करते हैं, जैसे कि आप देखिएगा फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन के अंदर जब मार्केट ओपन हुआ था तो पहले कैंडल ये रही, क्योंकि पहले कैंडल पे ऑटोमेटिक देखिएगा इस तरह की एक बारीक सी लाइन आ जाती है। आपको सिंपल सा आइडेंटिफाई कर लेना है कि ये पहली कैंडल है, ठीक है। तो आपको सिंपल सा मार्केट का ओपनिंग प्राइस देखना है, यानी कि मार्केट कितने से ओपन हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो देखिएगा आपका ओपनिंग प्राइस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है, ये रहा अपना ओपनिंग प्राइस कितना है, 39,619, ठीक है। तो 39,619 किसके नियरेस्ट पड़ रहा है, तो आप ये यहाँ पर चेक कर सकते हैं। उनचालीस छह सौ मतलब कि ये क्या होगा, 619 मतलब कि 600 के आसपास पड़ेगा, ठीक है। यानी कि ये सबसे ज्यादा नियरेस्ट है तो हमें इसे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे हम इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपको सिंपल सा इधर आना है लेफ्ट साइड में और यहाँ पर उनचालीस छह सौ लिख देना है। जैसे आप उनचालीस छह सौ लिखोगे तो आपका कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। अब एक नया चार्ट ओपन करेंगे जो कि ऑप्शन चार्ट रहेगा। ये कैश फ्यूचर चार्ट है। यहाँ पर पहले मैं सबसे क्लियर कर दूं, ये कैश फ्यूचर चार्ट है। कैश फ्यूचर चार्ट में आपका एक बड़ा सा मैसेज बॉक्स होता है, दो छोटे यानी कि एक शॉर्ट टर्म सिग्नल, एक लॉन्ग टर्म सिग्नल, ये छोटे बॉक्स भी होते हैं, ठीक है। लेकिन अब ऑप्शन चार्ट पर जैसे हम लोग जाएंगे तो ऑप्शन चार्ट पे यहाँ पर देखिएगा सिंपल सा एक बॉक्स आपको मिलेगा और ऊपर लिखा होगा advance smart trade system version 6.0, ठीक है। तो आपको यहाँ पर देखना है, आप चेक कर सकते हैं ये अपना ऑप्शन चार्ट है। जैसा हम ऑप्शन चार्ट पे आए तो हमने देखिए उनचालीस छह सौ का यहाँ पर पुट ऑप्शन पहले निकाला है। आप देखिएगा मॉर्निंग से क्या हुआ, आपको सारी चीजें दिखाना चाहूंगा। तो देखिएगा जब मार्केट ओपन हुआ था तो यहाँ पर कुछ भी नहीं था, ठीक है। हम जैसे आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के बाद देखिएगा सेल सिग्नल जनरेट हुआ। सेल हम ट्रेड नहीं करते क्योंकि ऑप्शन में अगर आप शॉर्ट सेलिंग करोगे तो आपका फ्यूचर का मार्जिन लगेगा, ठीक है। इसलिए सेल को आपको अवॉइड कर देना है। लेकिन यहाँ पर देखिएगा आपका एक बाय सिग्नल जनरेट हुआ जो कि यहाँ पर जनरेट हुआ, ठीक है। अब यहाँ से सिग्नल जनरेट तो हुआ और आपकी ये सिग्नल जनरेशन की कैंडल है। अब यहाँ पर देखिएगा तीन सौ दस रुपये सत्तर पैसे से सिग्नल आपका बाय बना। आपको यहाँ से एंट्री नहीं करनी, इसकी जो नेक्स्ट कैंडल है यहाँ से एंट्री करनी है। और नेक्स्ट कैंडल पे आपको चीजें जो चेक करनी पड़ती हैं, आपको सिंपल से यहाँ पर देखिएगा नीचे वॉल्यूम आपको देखना है ग्रीन है या नहीं।
तो एंट्री कैंडल जो होती है अपने नेक्स्ट कैंडल होती है और नेक्स्ट कैंडल पे यहाँ पर आपको नीचे वॉल्यूम चेक करना है। अगर यहाँ पर वॉल्यूम ग्रीन है तो डेफिनेटली उसको ट्रेड करना है। इसके बाद देखिएगा आपका यहाँ पर फर्स्ट टारगेट अचीव हुआ, सेकंड टारगेट यहाँ पर अचीव हो चुका है। अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। जैसे आगे बढ़े यहाँ पर फिर से यहाँ पर सेल सिग्नल जनरेट हुआ, कुछ नहीं करना था, वेट करना था, ठीक है। हमने वेट किया, वेट करने के बाद देखिएगा फिर से यहाँ पर एक बाय सिग्नल जनरेट होता हुआ दिखाई दिया जो कि तीन सौ बयालीस रुपये सत्तर पैसा जनरेट हुआ। फिर से आपको यही करना है, अगले कैंडल्स यानी यहाँ से यहाँ पर आपको इसको एंट्री कर लेना है। जैसे इसको एंट्री करेंगे नीचे वॉल्यूम चेक करेंगे, नीचे वॉल्यूम आपका ग्रीन है तो डेफिनेटली इसको ट्रेड करेंगे। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर देखिएगा आपका फर्स्ट टारगेट अचीव हुआ, सेकंड टारगेट अचीव हो चुका है यहाँ पर, ठीक है। और मार्केट देखिएगा यहीं लगभग सेकंड टारगेट के आसपास काफी देर तक चला और इसके बाद मार्केट क्लोजिंग टाइम पे आपको इसने थर्ड टारगेट भी अचीव करवा दिया। तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिएगा Banknifty पुट ऑप्शन उनचालीस छह सौ वाले में यहाँ पर आपको दो सिग्नल मिले और दोनों सिग्नल सिग्नल में आपको काफी अच्छे टारगेट मिले। और यहाँ पर देखिएगा आपकी जो एक्यूरेसी आई है हंड्रेड परसेंट आई है, ठीक है। अब हम बात करते हैं, ये तो हो गया पुट ऑप्शन, अब कॉल ऑप्शन की बात कर लेते हैं। तो यह कॉल ऑप्शन देखिएगा सेम स्ट्राइक प्राइस का आपको कॉल ऑप्शन देखना है। उनचालीस छह सौ का मैं कॉल ऑप्शन लगा लेता हूं और देखिएगा मॉर्निंग से अभी तक इसके अंदर क्या हुआ है। तो अगर मैं देखने जाता हूं तो मॉर्निंग में देखिएगा कोई भी सिग्नल यहां पर जनरेट नहीं हुआ। देखिएगा आपका जो कॉल ऑप्शन है वो लगातार, सॉरी मैं पूरा दिन का नहीं बता पा रहा हूँ, पूरा दिन का बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर बात करते हैं मॉर्निंग में देखिए क्या हुआ। मॉर्निंग में आपका एक बाय सिग्नल जनरेट हुआ था यहाँ से, क्योंकि यहाँ पर देखिएगा आपका एक लाइन है और इधर का जो डेट अगर चेक करेंगे तेईस मार्च का है और यहाँ से अगर डेट चेक करेंगे चौबीस मार्च का है। तो यहाँ से आपको चेक करनी है, देखिएगा जैसे मैं चेक करता हूँ एक बाय सिग्नल यहाँ पे मिला, लेकिन नीचे अगर वॉल्यूम चेक करने जाता हूँ तो वॉल्यूम लगातार रेड चल रहा है, यानी कि इस सिग्नल को हमें ट्रेड नहीं करना। अगर इसको ट्रेड कर लेंगे तो पक्का नुकसान लगने वाला है। और आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर हमने सिग्नल को ट्रेड नहीं किया, इसको अवॉइड करना था। और देखिएगा मार्केट देखिएगा टारगेट भी नहीं दिया और मार्केट देखिएगा कितना घूम फिर के टारगेट दिया। तो पहली बात क्या होती है, जब भी हम यहाँ पर बाय करेंगे तो यहाँ पर नीचे हमें वॉल्यूम ग्रीन देखना कंपलसरी है, ठीक है। इसके बाद देखिए सेल सिग्नल जनरेट हुआ, इसके बाद मार्केट लगातार नीचे गिरा, सिंपल सा फंडा सा। तो यानी कि हमने पुट ऑप्शन के अंदर काम किया, कॉल ऑप्शन के अंदर कोई भी काम नहीं हुआ फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन के अंदर, ठीक है। तो आपने यहाँ पर देखा कि हमने Banknifty में कैसे प्रॉफिट अर्न किया। अगर आप चाहते हो कि मैं यार ये जो कुछ भी हुआ लाइव मार्केट में देखना चाहता हूँ, लाइव मार्केट में क्या सिस्टम वर्क करता है वो अगर देखना चाहते हैं तो हमारा जो वेबसाइट है W W dot smart trade system dot com, इस पर सिंपल से आप आ सकते हैं और यहाँ पर देखिएगा रिक्वेस्ट डेमो का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और डेमो फॉर्म फिलअप करके हमें सेंड कर दीजिए। या फिर आपको यहाँ पर एक व्हाट्सएप नंबर दे रखा होता है, इस पर आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और लाइव डेमो देख सकते हैं लाइव मार्केट में। तो दोस्तों बिल्कुल देर मत कीजिएगा, software काफ़ी अच्छा है, software की जो क्वालिटी है वो काफ़ी शानदार है और software की जो एक्यूरेसी है वो लगभग 99% श्योर होता है। और ये चीज़ आप लाइव मार्केट में हमें देख सकते हो लाइव डेमो के माध्यम से।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन का जो परफॉर्मेंस था Banknifty का मैंने आपको हमें शेयर कर दिया। अगला वीडियो जो अपलोड होगा वो निफ्टी के परफॉर्मेंस का होगा, तो वो भी जरूर देखिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.